Hi guys, welcome to Study Couch. तो afghanistan जो कि एशिया की एक लैंड लॉक्ड कंट्री है जिसकी बाउंड्री कई सारी कंट्रीज़ के साथ में लगती है। यहाँ पे सिचुएशन कुछ टाइम से काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो गई है, जिसकी वजह से ये लेक्चर काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है, जिसमें हम afghanistan के डेमोक्रेटिक कंट्री बनने से लेकर 2021 तक जब तालिबान के द्वारा इसके मेजोरिटी एरिया इवन काबुल तक को अपने कंट्रोल में ले लिया गया है, इसके बारे में बात करेंगे कि ये सारी सिचुएशन कैसे यहाँ पे स्टार्ट हुई और किस तरीके से यहाँ पे इंसर्जेंट ग्रुप्स बनते हैं, जिससे afghanistan में पहले ussr और Soviet Union, जिसको कि अभी रसिया बोलते हैं, उसके द्वारा इन्वेड किया गया था। उसके बाद में यूएसए के द्वारा यहाँ पे अटैक किया गया था। इन सब चीज़ों के बारे में पूरे डिटेल में हम एनालिसिस करेंगे और अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगे then do like, share and subscribe to Study Couch. Okay, so let's start. तो कुछ टाइम पहले की बात है afghanistan में, जब वहाँ पे एक रूलर जिनका नाम मोहम्मद जाहिर शाह था, उनके द्वारा रूल किया जा रहा था, जो कि afghanistan के लास्ट किंग थे दुरानी एम्पायर के, जिनके द्वारा 1933 से 1973 के पीरियड तक रूल किया गया था। इसी पीरियड के बीच में उनके द्वारा उनके जो फर्स्ट कजिन थे उनको afghanistan के प्राइम मिनिस्टर के रूप में 1953 में अपॉइंट किया जाता है, जिनका नाम था यहाँ पे मोहम्मद दाऊद खान, जो कि 1963 तक afghanistan के प्राइम मिनिस्टर रहते हैं। और उसके बाद यानी कि 1963 से 10 साल बाद यानी कि 1973 में उनके द्वारा जो इनके कजिन ब्रदर मोहम्मद जाहिर शाह थे, इनको ही मोनार्की से खदेड़ के बाहर फिंकवा दिया अफगान आर्मी की ऑफिसर्स की हेल्प से। और उसके बाद में वो खुद afghanistan के फर्स्ट प्रेसिडेंट बने थे 1973 में। अब इसके बाद में क्या होता है कि ये सिचुएशन तो एक साइड चल रही थी, तो उसी टाइम दूसरी साइड यानी कि 1965 में afghanistan में एक पार्टी जिसको कि PDPA यानी कि People's Democratic Party of Afghanistan, वो डेवलप हो रही थी। और 1973 तक जब दाऊद खान वहाँ के प्रेसिडेंट बने थे तो उस टाइम पे इस पार्टी के दो ओपिनियन हो चुके थे। एक ओपिनियन जिसको कि कल्क फैक्शन के नाम से जाना जाता है, जिसके जो लीडर्स थे उनका मानना यहाँ पे यह था कि जो afghanistan है उसको एक कम्युनिस्ट कंट्री काफ़ी रैपिड तरीके से ट्रांसफॉर्म किया जाना चाहिए और अगर वहाँ पे वायलेंस की रिक्वायरमेंट होती है तो वो भी किया जाए। ये बेसिकली वहाँ के जो लीडर थे कल्क फैक्शन के, जिनका नाम था नूर मोहम्मद ताराखी, और उनके जो भी मेंबर्स थे उन सबका मानना था। उसके अलावा यहाँ पे एक दूसरा फैक्शन था जिसको कि परचम फैक्शन के नाम से जाना जाता था, जिसको लीड किया जाता था बबराक करमाल के द्वारा। और इनका यहाँ पे मानना था कि जो afghanistan है वो अभी कम्युनिज्म के लिए रेडी नहीं है और कम्युनिस्ट कंट्रीज को बनाने के लिए इसमें धीरे धीरे जेंटल तरीके से अप्रोच ली जानी चाहिए, और अगर यहाँ पे ऐसा तुरंत किया जाता है तो काफ़ी डेवेस्टेटिंग इफेक्ट होगा उसका afghanistan पे। तो इन दोनों के ओपिनियन के बाद में, और जब दाऊद खान वहाँ के प्रेसिडेंट बने थे तो उसकी वजह से इन दोनों में और बेसिकली PDPA जो पार्टी थी इनके बीच में काफ़ी कंफ्लिक्ट और काफ़ी मतलब कि टेंशन अराइज होने लगी थी, जिसकी वजह से सिंस वहाँ पे दाऊद खान की गवर्नमेंट थी तो उसके द्वारा पीडीपीए पार्टी पे काफ़ी ज़्यादा रिप्रेशंस लगाए गए थे। इवन वहाँ पे जो पीडीपीए के परचम फैक्शन के एक लीडिंग मेंबर थे जिनका नाम था मीर अकबर खैबर, उनको किसी अननोन पर्सन के द्वारा असैसिनेट भी किया जाता है, जिसके बारे में अभी तक कोई इंफॉर्मेशन नहीं है कि किन के द्वारा उनका असैसिनेशन किया गया था। अब इन सब चीज़ों के होने की वजह से पीडीपी और दाऊद खान के बीच में काफ़ी ज़्यादा टेंशन बढ़ गई। इवन पूरी कंट्री में afghanistan में एंटी दाऊद डेमोन्स्ट्रेशंस काफ़ी ज़्यादा होने लगे थे। और जो मीर अकबर खैबर थे इनको पीडीपीए के परचम फैक्शन के द्वारा, उसके साथ साथ afghanistan के लोगों के द्वारा काफ़ी अच्छा लीडर माना जाता था। इस वजह से इनके असैसिनेशन के बाद में afghanistan की जो आर्मी थी और जो पीडीपीए के लीडर्स थे वो सब मिलके यहाँ पे उन्होंने जो मोहम्मद दाऊद खान थे उनको पावर से ओवरथ्रो कर दिया जाता है और बाद में 27 अप्रैल 1978 को दाऊद खान और उनकी पूरी फैमिली को एग्जीक्यूट कर दिया जाता है। उसके बाद में होता क्या है कि जो afghanistan है वो एक डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ afghanistan के रूप में उभर के आता है। तो वहां पे जो बेसिकली कल्ख फैक्शन का जो लीडर थे जिनका नाम था नूर मोहम्मद ताराकी, वो जो कि पीडीपीए के ऑफिशियली जनरल सेक्रेटरी थे, वो यहाँ पे जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स थी afghanistan की उसके चेयरमैन बनते हैं, जो कि बेसिकली बाद में एक नया डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ afghanistan बना था। और जब ये बना था तो उस टाइम पे जो नूर मोहम्मद ताराकी थे वो afghanistan के नए प्रेसिडेंट के रूप में बने और उनके द्वारा यहाँ पे 1978 में एक ट्रीटी साइन की गई थी। बेसिकली ये एक फ्रेंडशिप ट्रीटी थी जो कि afghanistan और सोवियत यूनियन, जिसको अभी हम रसिया बोलते हैं, उन दोनों के बीच में 5 दिसंबर को साइन की गई थी, जिसकी वजह से ये होता है कि जैसे कोई भी afghanistan का जो डेमोक्रेटिक रिपब्लिक कंट्री पूरा है उसमें कभी भी अगर कोई मिलिट्री सपोर्ट की रिक्वायरमेंट होगी तो उसको सोवियत यूनियन के द्वारा फुलफिल किया जाएगा। अब वैसे तो सोवियत यूनियन के द्वारा इनके साथ में एक फ्रेंडशिप ट्रीटी साइन की गई, पूरी तरीके से यहाँ पे जो ये कल्क फैक्शन था इसके साथ में अलाइड थी, बट सोवियत डिप्लोमेट्स का यहाँ पे मानना था कि जो कल्क फैक्शन के लोग या लीडर्स जो हैं जिस तरीके से afghanistan को ट्रांसफॉर्म करने की कोशिश कर रहे हैं उससे afghanistan में एक रेबेलियन क्रिएट हो सकती है। इसको मानने के पीछे भी कई सारे रीजंस थे कि जैसे ही कल्क फैक्शन पावर में afghanistan में आता है तो उसके द्वारा जो परचम फैक्शंस के लीडर थे उन सबको प्रोसिक्यूट करना स्टार्ट कर दिया जाता है। इसके पीछे का रीजन ये था कि सोवियत यूनियन के द्वारा जो परचम फैक्शन का जो आइडियोलॉजी थी कि धीरे धीरे तरीके से ग्रेजुअली afghanistan को ट्रांसफॉर्म किया जाए, उस पर काफ़ी ज़्यादा बिलीव किया जाता था, काफ़ी ज़्यादा उसको फेवर किया जाता था। इस वजह से यहाँ पे जो कल्क फैक्शन के लीडर्स थे उनका मानना था कि अगर उनके राइवल यानी कि परचम फैक्शन के लीडर्स को ही हटा दे तो सोवियत यूनियन के पास में और कोई चॉइस नहीं बचेगी बजाय इसके कि वो कल्क फैक्शन को सपोर्ट करे। और कल्क फैक्शन के नूर मोहम्मद ताराकी लीडर के द्वारा इसके अलावा और भी कई सारे इंप्लीमेंटेशंस किए गए थे। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे हम यहाँ पे देख सकते हैं कि एक रिफॉर्म वहाँ पे ये किया गया था कि जो इस्लामिक की जो ट्रेडिशनल फॉलो वहां पे किए जा रहे थे उन सब को बैन कर दिया गया था। उसके साथ साथ जो शरिया लॉ वहां पे फॉलो किया जाता था उसको भी अबॉलिश कर दिया गया था और afghanistan के लोगों को बोला गया था कि एक मॉडर्न और अन इस्लामिक लाइफस्टाइल को एनकरेज किया जाए, उसको फॉलो वहां पे किया जाए, जिसकी वजह से अर्बन के साथ साथ रूरल afghanistan में भी काफ़ी मेजोरिटी की पॉपुलेशन के द्वारा उसको अपोज किया गया था। और जो भी अपोजिशन थे, जो भी प्रोटेस्ट उस टाइम पे इन सारी चीज़ों को लेके हो रही थी, उसको काफ़ी रूथलेस तरीके से नूर मोहम्मद ताराकी की गवर्नमेंट के द्वारा हैंडल किया गया था, जिसकी वजह से क्या होता है कि वहाँ पे काफ़ी सारे जो रेबेलियंस थे वो स्टार्ट हो गए थे। छोटे छोटे पार्ट्स में पूरी कंट्री में रेबेलियंस होने लगे थे और कुछ छोटे छोटे इंसर्जेंट ग्रुप्स भी afghanistan में यूनाइटेड होने लगे थे। उनके द्वारा काफ़ी सारे प्रोटेस्ट और छोटे मोटे दंगे यहाँ पे गवर्नमेंट के अगेंस्ट में किए जा रहे थे, जिसकी वजह से गवर्नमेंट और वहाँ की पब्लिक के बीच में काफ़ी ज़्यादा कन्फ्लिक्ट चल रहा था। अब यहाँ पे ये सब तो एक साइड चल रहा था और दूसरी साइड की अगर हम बात करें तो कल्क फैक्शन के अगेंस्ट में जो परचम फैक्शन थे उनकी भी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा राइवलरी चल रही थी, काफ़ी सारी यहाँ पे टेंशन इन दोनों के बीच में अराइज हो जाती है। और उसी बीच में एक इस्लामिक इंसर्जेंट ग्रुप जिनके द्वारा खुद को मुजाहिदीन के नाम से जाना जाता था वो इमर्ज होके आता है। मुजाहिदीन जिसका मतलब those engaging in जिहाद और होली वॉर फॉर इस्लाम, इस टाइप का इनका खुद का मीनिंग था। और उस बेसिस पे ही इस इंसर्जेंट ग्रुप के द्वारा जो afghanistan की नूर मोहम्मद ताराकी की गवर्नमेंट थी उसके अगेंस्ट में काफ़ी सारे एक्शंस लिए गए थे। और ये सब कंफ्लिक्ट इतना ज़्यादा बढ़ गया था कि नूर मोहम्मद ताराकी के द्वारा या फिर उनकी गवर्नमेंट के द्वारा इसको इजीली या फिर आसान तरीके से कैसे भी हैंडल नहीं किया जा रहा था। तो उसी टाइम पे इनके नीचे जो हाफिजुल्लाह अमीन काम करते थे उनके द्वारा यहाँ पे नूर मोहम्मद ताराकी की गवर्नमेंट को ओवर थ्रो किया जाता है और पूरी पावर को टेक ओवर कर लिया जाता है। अब इनके द्वारा क्या किया जाता है कि जो 1978 में सोवियत यूनियन के साथ में एक फ्रेंडशिप ट्रीटी साइन की गई थी कि जिसकी हेल्प से अगर सोवियत यूनियन से कोई मिलिट्री सपोर्ट की रिक्वायरमेंट afghanistan को होगी तो वो सोवियत यूनियन उसको फुलफिल करेगा। तो उस चीज को हाफिजुल्लाह अमीन के द्वारा काफी रिपीटेडली यूज किया गया था। इवन उनके द्वारा जो सोवियत ट्रूप्स थे उन सबको भी यहाँ पर रिक्वेस्ट की गई थी कि जो भी सिक्योरिटी या फिर असिस्टेंस की रिक्वायरमेंट है वो afghanistan की गवर्नमेंट को प्रोवाइड कराई जाए, जिससे कि मुजाहिदीन के जो रेबल्स हैं उन सबके अगेंस्ट में afghanistan फाइट कर सके। और उसके एक दो महीने बाद ये afghanistan के द्वारा बेसिकली जो हाफिजुल्लाह अमीन थे उनके द्वारा यहाँ पे पहले तो इंडिविजुअल क्रू या फिर सब यूनिट के लिए रिक्वेस्ट भेजी जा रही थी सोवियत यूनियन को, बट उसके बाद में बोले कि हमको रेजिमेंट और बड़ी बड़ी यूनिट के रूप में जो सोवियत यूनियन की फोर्सेस हैं वो afghanistan में चाहिए, क्योंकि वहाँ पे मुजाहिदीन रेबल्स का काफ़ी सारा अटैक काफ़ी भारी मात्रा में वहां पे हो रहा था। अब सोवियत यूनियन या फिर रशिया कब तक इस तरीके से अपने ट्रूप्स या फिर अपने फोर्सेस को वहां पे भेजेगा, तो इसको लेके जो सोवियत लीडर्स थे उन सबके द्वारा वहां पे ये बोला कि जो afghanistan के प्राइम मिनिस्टर हैं हाफिजुल्लाह आमीन, उनके एक्शंस के द्वारा जो afghanistan की सिचुएशन उसको काफी ज्यादा डीस्टेबलाइज किया जा चुका है। इस वजह से ही तो 24 दिसंबर 1979 की नाइट को सोवियत यूनियन के 30,000 ट्रूप्स काबुल के रीजन में यहाँ पे आते हैं। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कुछ ट्रूप्स यहाँ पे लैंड रूट की हेल्प से पूरे afghanistan में हैरत तक फैल जाते हैं और यहाँ पे बेसिकली जो सोवियत एयर कॉरिडोर था उसकी हेल्प से जो काबुल का रीजन था उसको एडमिनिस्टर किया जाने लगा और यहाँ पे जो आमीन की गवर्नमेंट थी हाफिजुल्लाह आमीन की, उसको पूरी तरीके से यहाँ पे हटा दिया जाता है। और उसके बाद में सोवियत यूनियन के द्वारा जो परचम फैक्शन के लीडर बबरा करमाल थे उनको यहाँ पे सोवियत यूनियन के द्वारा बेसिकली afghanistan के नए लीडर के रूप में अपॉइंट किया जाता है। और फिर उसके बाद में जैसे सोवियत ट्रूप्स जो भी afghanistan में थे, जो कि काफ़ी ज़्यादा नंबर्स में थे, वो सब वहाँ पे afghanistan में डिप्लॉय किए गए, जिससे कि करमाल की जो गवर्नमेंट थी उसकी जो स्टार्टिंग वहाँ पे हो रही थी उसको स्टेबलाइज किया जा सके, बेसिकली afghanistan में जो ऑर्डर की सिचुएशन है उसको स्टेबलाइज किया जा सके। और यहीं से सोवियत और अफगान की जो वॉर की सिचुएशन है वो स्टार्ट हुई थी। अब इस टाइम पे सोवियत यूनियन और यूएसए के बीच में कोल्ड वॉर की सिचुएशन चल रही थी, जिसकी वजह से जो afghanistan के रेबल ग्रुप स्पेशली मुजाहिदीन वगैरह के जो लोग थे उन सबको यूएसए हो गया, पाकिस्तान हो गया, उसके अलावा सऊदी अरेबिया, चाइना, इन सब के द्वारा काफ़ी सारा अमाउंट कैश में अराउंड बिलियंस ऑफ डॉलर्स जो हैं वो डिलीवर किए गए। उसके अलावा जो उनकी वेपन रिक्वायरमेंट थी उन सबको भी फुलफिल किया गया था, जिसकी वजह से अल्टीमेटली सोवियत और afghanistan के लोगों के बीच में ये वॉर स्टार्ट हुई, जिसमें काफ़ी सारे लोगों की डेथ, अराउंड 5 लाख से 2 मिलियन के बीच में afghanistan लोगों की इसमें डेथ हुई थी और 6 मिलियन afghanistan के लोग बाकी कंट्रीज में, पाकिस्तान, ईरान, जो भी नेबरिंग कंट्रीज हैं वहां सब पे चले गए थे। तो इसकी वजह से जो सोवियत यूनियन थी उसके पास में और कोई चॉइस नहीं बची सिवाय इसके कि वो afghanistan को पूरी तरीके से छोड़ दे। इस वजह से ही जो सोवियत यूनियन की फोर्सेस थी उन सब के द्वारा अपना जो विड्रॉल था उसको स्टार्ट किया गया था 15 मई 1988 को और कंप्लीट हुआ था ये 15 फरवरी 1989 तक। मतलब इस डेट के बाद में या फिर इस डेट तक जो भी सोवियत यूनियन के फोर्सेस थे वो पूरी तरीके से afghanistan से विड्रॉल कर चुकी थी। तो यही थी कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जिसमें हमने बात की किस तरीके से जो afghanistan का रीजन था वो एक डेमोक्रेटिक रिपब्लिक कंट्री बना और बाद में उसको सोवियत यूनियन के द्वारा इन्वेड किया गया और फिर लास्टली सोवियत यूनियन के द्वारा वहां से अपने पूरी फोर्सेस को विड्रॉ कर लिया जाता है। और इसी पीरियड में एक अलायंस बन रहा था जिसको कि 7 पार्टी मुजाहिदीन अलायंस के नाम से जाना जाता है। इसके और भी कई सारे नाम हैं जैसे कि Islamic Unity of Afghanistan Mujahideen, Peshawar 7 या फिर 7 ड्वार्फ्स के नाम से भी इसको जाना जाता है। ये बेसिकली जैसे मुजाहिदीन पार्टी जो उस टाइम afghanistan के रीजन में थी उनमें से 7 बड़ी बड़ी मुजाहिदीन पार्टी के द्वारा एक अलायंस बनाया गया था जिसको कि 1988 में बनाया गया था। तो जब सोवियत afghanistan छोड़ के जा रहा था तो उसके द्वारा जो डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ afghanistan था वहाँ पे एक गवर्नमेंट रखी गई थी और उस गवर्नमेंट से ही फाइट करने के लिए इन सारी पार्टीज के द्वारा ये अलायंस बनाया गया था। और उस टाइम पे afghanistan में गवर्नमेंट थी मोहम्मद नाजिबुल्लाह की, जो कि अपने दम पर ही चल रही थी क्योंकि Soviet Union अपने ट्रूप्स को लेके वहां से जा चुका था। हालांकि Soviet Union afghanistan से चला गया था, बट उसकी जो भी मिलिट्री हार्डवेयर थी वो काफ़ी भारी मात्रा में afghanistan को डोनेट की गई थी। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर अगर हम देखें तो जो टैंक्स थे उसमें 1568 टैंक्स Soviet Union के द्वारा afghanistan को दिए गए थे। आर्टिलरी पीसेज में काफ़ी भारी मात्रा में अटैक हेलीकॉप्टर्स जो कि 14 अटैक हेलीकॉप्टर्स Soviet Union के द्वारा afghanistan को डोनेट किए गए थे। इन सब की हेल्प से ही जो भी मुजाहिदीन ग्रुप थे उन सब से जो afghanistan की गवर्नमेंट थी वो फाइट कर रही थी। तो और इन सब के अलावा Soviet Union के द्वारा एनुअली बेसिस पे 2 से 6 बिलियन डॉलर जो पैसा था वो afghanistan की गवर्नमेंट को दिया जाता था। उसके साथ साथ जैसे सोवियत मिलिट्री एडवाइजर थे वो अभी तक afghanistan में ही प्रेजेंट थे। और इसी टाइम पे 1989 में जो 7 पार्टीज का ये अलायंस था जिसको कि पाकिस्तान के इंटेलिजेंस एजेंसी ISI के द्वारा सपोर्ट किया गया था, तो इसके द्वारा जो जलालाबाद जगह है, जैसे कि आप लोग यहाँ पे भी देख सकते हैं afghanistan में जो काबुल है उसके जस्ट राइट साइड में है जलालाबाद, वहाँ पे इन 7 पार्टीज के अलायंस के द्वारा अटैक किया जाता है। इसको बैटल ऑफ जलालाबाद के नाम से भी जाना जाता है, जिसमें एक साइड थी afghanistan गवर्नमेंट की फोर्सेज जिनको कि Soviet Union के द्वारा सपोर्ट किया जा रहा था, और दूसरी साइड में थी ये 7 पार्टीज का अलायंस जिसको कि ऐसा क्लेम किया जाता है कि पाकिस्तान और यूएसए के द्वारा सपोर्ट किया जा रहा था। और उस टाइम पे afghanistan की गवर्नमेंट के द्वारा जो ये 7 पार्टीज का अलायंस था इसको हरा दिया गया था। अब उसके बाद में 1992 की सिचुएशन आती है जब afghanistan के जो नेचुरल गैस के रिजर्व्स थे वो धीरे धीरे ख़त्म हो रहे थे, जिसकी वजह से जो afghanistan था वो उसके लिए जो मेन एक्सपोर्ट का काम था वो नेचुरल गैसेस का था, वो भी धीरे धीरे जब ख़त्म होने लगे थे तो उसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन afghanistan में खड़ी हो रही थी। और सिंस यहाँ पे जो Soviet Union थी उसके द्वारा काफ़ी अच्छी एड या फिर आर्थिक सहायता जो थी वो afghanistan को दी जाती थी, तो afghanistan जो पूरी तरीके से इस एड पे ही डिपेंडेंट होने लगा था। अब जिसकी वजह से जो Soviet Union थी जब वो 1992 का टाइम आया तो उस टाइम पे लेट 1991 में Soviet Union रशिया में कन्वर्ट हो रही थी, जिसकी वजह से रसिया के द्वारा ये डिसाइड किया गया था जो afghanistan को फ्यूल वगैरह का शिपमेंट दिया जाता है उसको अब बंद कर दिया जाए, जिसका इमीडिएट इफेक्ट ये होता है कि जो अफगान एयर फोर्सेस थी वो एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल नहीं कर सकती थी, क्योंकि उनके जो खुद के नेचुरल गैसेस के रिजर्व्स थे वो तो पूरी तरीके से ड्राई हो चुके थे और जो एड Soviet Union से आ रही थी वो भी नहीं मिल पा रही थी। तो फ्यूल के लैक की वजह से जो अफगान एयर फोर्सेस थी वो एक जगह से दूसरी जगह नहीं जा सकती थी। तो ऐसी सिचुएशन में जो मुजाहिदीन का 7 पार्टीज का अलायंस था इसके पास ये सबसे बेस्ट अपॉर्चुनिटी थी कि इस टाइम पे afghanistan में अटैक किया जाए। और इस वजह से ही जो मुजाहिदीन की फोर्सेस थी उनके द्वारा afghanistan का जो ईस्टर्न रीजन है, जो भी बेसिकली काबुल के पास में ही है, वहाँ पे एक जगह है कोस्ट सिटी, उस सिटी पे अटैक किया जाता है। अब यहाँ पे वो सक्सीड भी हो जाते हैं और इसके पीछे एक मेन रीजन ये है कि Soviet Union के द्वारा उसका जो सपोर्ट था उसको बंद कर दिया गया था, जिसकी वजह से जो फ्यूल वगैरह की रिक्वायरमेंट थी गवर्नमेंट एयरक्राफ्ट्स को, वो यहाँ पे फुलफिल नहीं हो पाई और गवर्नमेंट एयरक्राफ्ट जो थे वो यहाँ पे मुजाहिदीन फोर्सेस को काउंटर नहीं कर पाए थे कोस्ट के रीजन में। और फिर धीरे धीरे जो मुजाहिदीन ग्रुप था उसके द्वारा काबुल तक पे अपना कंट्रोल ले लिया गया था, जिसकी वजह से जो मोहम्मद नजीबुल्लाह की गवर्नमेंट थी या फिर वो जो थे उनके द्वारा रिजाइन कर दिया जाता है। और 1992 के एंड तक वहाँ पे काफ़ी हजारों लोगों की डेथ हो चुकी थी और काफ़ी मिलियंस में लोग काबुल से या फिर afghanistan से बाकी नेबरिंग कंट्रीज में चले गए थे, क्योंकि वो पूरा एरिया काफ़ी हैवीली डैमेज हो गया था। और उस टाइम पे सिचुएशन ऐसी चल रही थी कि वहाँ पे कई सारे छोटे छोटे जो इंसर्जेंट ग्रुप थे उन सब के अलायंसेस बन रहे थे और फिर वो ब्रेक हो जा रहे थे, क्योंकि उनके द्वारा एक पीस अकॉर्ड साइन किया जाता था, उसको थोड़ा अटेम्प्ट किया जाता था, फिर उसके बाद में वो खुद ही उस पर फेल हो जाते थे। तो इसकी वजह से afghanistan के पूरे रीजन में ये वॉर चलती रहती है। और इसी टाइम पे 1994 के नवंबर मंथ में एक नया इस्लामिक इंस्पायर्ड ग्रुप बन के आता है जिसको कि तालिबान के नाम से जाना जाता है। अब ये जो तालिबान का ग्रुप था जो खुद को इस्लामिक एमिरेट्स ऑफ afghanistan के नाम से बुलाता था, ये जनरली जैसे पाकिस्तान के जो इस्लामिक मदरसाज के स्टूडेंट थे, मिलिटिया स्टूडेंट जो थे, वो सब जब उनको पाकिस्तान की मिलिट्री के द्वारा मिलिट्री सपोर्ट प्रोवाइड कराया गया था तो उनके द्वारा ही यहाँ पे ये ग्रुप बनाया गया था जिसको कि तालिबान के नाम से जाना जाता है। अब तालिबान के द्वारा 1994 में ही जब वो बन के आया तो उसके जस्ट बाद में ही खंदार सिटी जो कि afghanistan के नीचे वाले पोर्शन में लोकेटेड है उस पर अपना कंट्रोल जमा लिया गया था और फिर धीरे धीरे अपनी टेरिटरीज बढ़ाने लगे और फाइनली 1996 में उनके द्वारा काबुल तक को अपने कंट्रोल में ले लिया गया था। और तब जाके उनके द्वारा एक एमिरेट जिसको कि इस्लामिक एमिरेट ऑफ afghanistan बोलते हैं उसको काबुल में सेटअप किया गया था, जिसका मतलब यहाँ पे ये हो गया कि afghanistan का जो पूरा रीजन है वो एक इस्लामिक स्टेट है। मतलब यहाँ पे जो इस्लामिक लॉज हैं उन सब पे बेस्ड ही, उन सब के बेसिस पे ही afghanistan को गवर्न किया जाएगा। और यहाँ पे 1994 के बाद तालिबान की गवर्नमेंट जो थी वो काफ़ी ज़्यादा पीक पे पहुंच गई। मतलब afghanistan का जो 90% एरिया था या फिर उससे भी ज़्यादा जो एरिया था वो तालिबान के कंट्रोल के अंदर में चला गया था और बाकी जो रिमेनिंग पार्ट था उसमें उसके कई सारे जो ग्रुप्स थे उन सब के साथ में अलायंस बना के उन सारे एरियाज को कंट्रोल किया जाने लगा था। तो जब सिचुएशन इतनी बढ़ रही थी तो उसी टाइम पे 9/11 का बात आती, यानी कि 11 सितंबर 2001। तो उस टाइम पे कई सारे चार सीरीज में टेररिस्ट अटैक अलकायदा के द्वारा यूएसए पे किए गए थे और यहाँ पे चार यूएस की जो फ्लाइट थी उन सबको यहाँ पे हाईजैक करने के बाद में बिल्डिंग से क्रैश कराया गया था, जिसकी वजह से काफ़ी भयंकर सिचुएशन यहाँ पे खड़ी हुई थी। उस टाइम पे यूएसए के president mister George W Bush, जो कि 2001 से 2009 तक यूएसए के प्रेसिडेंट थे, उनके द्वारा बोला गया था कि एक इस्लामिक मिलिटेंट ग्रुप जिसका नाम अलकायदा है उसके द्वारा यूएसए में ये सारे टेररिस्ट अटैक किए गए हैं। और ये जो अलकायदा ग्रुप है इसको जो afghanistan की तालिबान रजीम है उसके द्वारा एक सेफ हेवन प्रोवाइड कराया गया है। इस वजह से मेनली जो यूएसए था उसके द्वारा तालिबान से बोला गया कि जो ओसामा बिन लादेन जो कि अलकायदा का मेन लीडर और हेड था, उसको जो बेसिकली 9/11 का प्राइम सस्पेक्ट भी था, तो उसको यहाँ पे तालिबान को बोला गया कि यूएसए के लिए हैंडओवर कर दिया जाए। बट यहाँ पे जब तालिबान जो था उसके द्वारा इसका रिफ्यूज किया गया, जिसकी वजह से जो यूएसए था उसके द्वारा 2001 के अक्टूबर मंथ में afghanistan में इन्वेड किया जाता है। हालांकि जो ओसामा बिन लादेन जो कि अलकायदा मिलिटेंट ग्रुप का फर्स्ट लीडर और फाउंडर था, उसको पाकिस्तान में 2011 में 2 मई को यूएस फोर्सेस के द्वारा मारा गया था। बट उस टाइम पे जब यूएसए के द्वारा afghanistan में इन्वेड किया गया था तो afghanistan के जो लोग थे उनके द्वारा काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे जो ये अमेरिकन इन्वेजन था इसको सपोर्ट किया गया था। और इसके इनिशियल फेज में यूएसए और नाटो, यानी कि जैसे एग्जांपल के तौर पे यूएस और यूके की जो फोर्सेस हैं उन सब के द्वारा afghanistan में जो भी अलकायदा के ट्रेनिंग कैंप थे उन सबको डिस्ट्रॉय किया गया था। और बाद में जो नदर्न अलायंस थे उन सब के साथ में मिलके यहाँ पे जो तालिबान की रजीम afghanistan में थी उसको पूरी तरीके से खदेड़ के भगा दिया। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे afghanistan में जो तालिबान था वो स्टार्ट हुआ और फिर ख़त्म हो गया था। अब यहाँ पे होता क्या है कि 2001 के दिसंबर मंथ में जब तालिबान की गवर्नमेंट को ओवरथ्रो कर दिया जाता है तो यूएसए के द्वारा यहाँ पे एक अफगान एंट्रीम एडमिनिस्ट्रेशन को एस्टेब्लिश किया जाता है हामिद करजाई के अंडर में। अब ये जो अफगान इंटरिम एडमिनिस्ट्रेशन है जिसको कि एक एग्रीमेंट, जिसको बोन एग्रीमेंट के नाम से जानते हैं, उसके अंडर इसको एस्टेब्लिश किया गया था। और यहाँ पे जो पावर का ट्रांसफर हो रहा था जो कि 22 मई दिसंबर 2021 को स्टार्ट हुआ था, उसको स्टार्ट करने के लिए एक इंटरिम गवर्नमेंट बनाई गई थी जिसको कि यहाँ पे अफगान इंटरिम एडमिनिस्ट्रेशन का नाम दिया गया था, जो कि 13 जुलाई 2002 तक रहने वाली थी। और जब ये पीरियड खत्म होता है 2002 के बाद में, जो ये इंटरिम एडमिनिस्ट्रेशन थी इसको ही एक ट्रांजिशनल एडमिनिस्ट्रेशन बना दिया गया। अब उसके बाद में यूएसए के द्वारा UNSC United Nation Security Council की हेल्प से एक इंटरनेशनल सिक्योरिटी असिस्टेंस फोर्स को स्टैब्लिश किया गया था, जिससे कि जो करजाई का एडमिनिस्ट्रेशन afghanistan में है उसको जो भी असिस्टेंस की रिक्वायरमेंट है, जो भी बेसिक सिक्योरिटी की रिक्वायरमेंट है, उसको प्रोवाइड कराया जा सके। और इसी बीच में, इस पीरियड में जब यूएसए के द्वारा ये सब किया जा रहा था तो तालिबान की जो फोर्सेस थी वो वापस से पाकिस्तान के रीजन में रीग्रुप होना स्टार्ट हो गई थी। उसके द्वारा कई सारे छोटे छोटे अटैक afghanistan पे किए भी गए थे। तो उस टाइम पे बेसिकली और उसके आने वाले कुछ टाइम पे जो इंटरनेशनल सिक्योरिटी असिस्टेंस फोर्सेस थी और जो अफगान ट्रूप थे उन सब के द्वारा काफ़ी डिफेंसिव तरीके से यहाँ पे तालिबान फोर्सेस को हरा दिया गया था। जिसके बाद में होता क्या है कि जो afghanistan गवर्नमेंट है वो उसको काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे कॉन्फिडेंस आ जाता है कि वो एक डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर बना सकता है और इस वजह से ही वो afghanistan कंट्री को डेमोक्रेटिक कंट्री बनाने के रूप में स्टार्ट होता है। और 2004 में इवन उसके द्वारा एक कॉन्स्टिट्यूशन को भी अडॉप्ट किया जाता है जिसको कि इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ afghanistan के नाम से जाना जाता है। अब जब ये कॉन्स्टिट्यूशन अडॉप्ट वगैरह की सिचुएशन हो गई थी तो उसके बाद 2014 की ईयर आती है। तो ये एक ऐसी ईयर थी जो कि afghanistan के लिए काफ़ी अच्छी थी, क्योंकि सितंबर 2014 में अशरफ गानी जो है afghanistan के प्रेसिडेंट बने थे और 2014 के ये प्रेसिडेंशियल इलेक्शन के बाद पावर में आए थे। और ये afghanistan की history में पहली बार हुआ था कि afghanistan के जो लीडर हैं उनके बीच जो पावर का यहाँ पे ट्रांसफर हो रहा है वो इलेक्शन के थ्रू हो रहा है, ना कि किसी और के द्वारा कंट्रोल किया जा रहा है। और उसके बाद 28 दिसंबर 2014 को नाटो के द्वारा जो ISAF की ऑर्गेनाइजेशन थी जो कि कम्बैट ऑपरेशन afghanistan में कर रही थी उसको फॉर्मली एंड किया जाता है और पूरी जो सिक्योरिटी की रिस्पॉन्सिबिलिटी थी उसको afghanistan गवर्नमेंट को ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी तरीके से afghanistan गवर्नमेंट को दे दी जाती है। और हालांकि यहाँ पे नाटो के द्वारा एक दूसरा ऑपरेशन रेजोल्यूट सपोर्ट उसको फॉर्म किया जाता है ISAF के बाद में, जिससे कि जो afghanistan की फोर्सेज है उन सबको असिस्टेंस प्रोवाइड कराई जा सके, उन सबको एक अच्छे तरीके से ट्रेन किया जा सके। अब afghanistan में जहां पे नाटो के ट्रूप्स 2011 में 1,40,000 थे, वो 2018 तक ड्रॉप होकर बस 16,000 रह गए थे। और उसके बाद में 14 अप्रैल 2021 को नाटो के सेक्रेटरी जनरल के द्वारा ये बोला गया था कि यूएसए और नाटो के जो अलायंस है जिसकी हेल्प से यहाँ पे afghanistan में काफ़ी सारे ट्रूप्स डिप्लॉय किए गए थे, वो अपने सारे ट्रूप्स को afghanistan से विड्रॉ करेंगे 1 मई से। और वहीं दूसरी साइड जो afghanistan में तालिबान था उसके द्वारा बस इतने इतने पोर्शन, जो afghanistan का पूरा मैप है जिसमें रेड कलर का जो कंट्रोल दिख रहे हैं आप लोग, ये कंट्रोल किया जाता है तालिबान के द्वारा, बस इतना ही रीजन तालिबान के द्वारा कंट्रोल किया जाता था। अब वहीं पे 2021 में जब अनाउंसमेंट की गई थी तो उसके बाद 9 जुलाई तक काफ़ी सारा एरिया अराउंड 90 डिस्ट्रिक्ट्स afghanistan के तालिबान के कंट्रोल में चले गए थे, जिसमें 141 डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट के कंट्रोल में थे और 167 डिस्ट्रिक्ट्स ऐसे थे जिन पे कि तालिबान और जो afghanistan की गवर्नमेंट थी उनके बीच में फाइट चल रही थी। वहीं पे अगर हम 15 अगस्त 2021 की बात करें तो लगभग मेजोरिटी एरिया जो कि रेड कलर में आप देख रहे हैं तालिबान के द्वारा afghanistan का कंट्रोल किया जाता है, जिसमें जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं वो 9 जुलाई से जो कि 90 थे उससे बढ़ के 15 अगस्त तक 186 हो गए हैं। और यहाँ पे गवर्नमेंट के द्वारा बस 78 जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं उन सबको ही कंट्रोल किया जाता है। और इन सब के अलावा जो रेड डॉटेड में आप रीजन देख रहे हैं ये बेसिकली बॉर्डर्स हैं जिनको कि तालिबान के द्वारा कंट्रोल किया जाता है। और अभी रिसेंट अपडेट में तालिबान के द्वारा काबुल में एंटर किया गया है, जिससे कि afghanistan के जो प्रेसिडेंट हैं मिस्टर अशरफ गानी वो afghanistan छोड़ के भाग गए हैं और पूरी तरीके से afghanistan का जो रीजन है वो तालिबान के कंट्रोल के अंदर में चला गया, जैसा कि 1994 के टाइम पे हुआ था। कुछ इस तरीके की सिचुएशन अभी 2021 में हो गई है। तो यही थी कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन तालिबान के बारे में कि किस तरीके से afghanistan में तालिबान स्टार्ट हुआ और कैसे पीक पे पहुंच के वापस से गिरा और वापस से 2021 में पूरी तरीके से पहुंच गया है। पूरी तरीके से afghanistan का जो मेजोरिटी एरिया है वो तालिबान के द्वारा कंट्रोल किया गया है। सो आज के लिए बस इतना ही। Hopefully you guys find it useful, and if you find it useful then do like, share and subscribe to Study Couch. Thanks for watching and have a good day.